बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम dear student, welcome back EASYOLOGY make study easy के साथ मैं हूं मोहम्मद कामरान और आज हम इंतहाई important board point of view से जो टॉपिक है वो पढ़ने जा रहे हैं। बुक में थोड़ा सा डिफरेंट है, मुश्किल है, कुछ स्टेप मिसिंग है, वो भी डिस्कस करने जा रहे हैं। तो ये वीडियो आपकी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी लेंथी हो सकती है, लेकिन इसमें जो मटेरियल है वो आपके लिए फुल हंड्रेड बाई हंड्रेड है आपकी समझ के लिए, ताकि आप इस टॉपिक को समझ सकें। तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को और हमारा टॉपिक है आज का fruit set, fruit development, fruit ripening. जी तो डियर स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता है हम fruit set, fruit development और fruit ripening के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट अपने टॉपिक का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले कि फ्रूट है क्या और क्यों प्लांट फ्रूट बनाते हैं जब इंसान सारे फ्रूट खा जाते हैं। ठीक है जी, प्लांट इसलिए फ्रूट बनाते हैं कि फ्रूट उनके लिए सेफ व्हीकल है, गाड़ी है फॉर द सीड ट्रांसपोर्ट। ठीक है जी, कोई सीड इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल के किस कोने में बना है और अगर वो एक्सपोर्ट हो गया है तो जिस जगह, जगह वो पहुंचा है, चांसेस है कि वो वहां पे भी क्या कर सकता है, उसका सीड ग्रो कर सकता है। फ्रूट हम खा लेंगे, सीड अक्सर हम फेंक देते हैं। अब डियर स्टूडेंट, सबसे पहले तो फ्रूट क्या होता है? फ्रूट हम बोलते हैं this is mature, let me change the colour, mature ovary. क्या होता है? मैच्योर ovary, मैच्योर आपकी बुक में लिखा हुआ है राइपेंड, एक ही मतलब है, राइपेंड मीन पक जाना, मैच्योर मीन बड़ा हो जाना। Ovary, this is called as, this is called as हमारे पास फ्रूट। अब डियर स्टूडेंट, फ्रूट बनता ovary से और ovary फीमेल रिप्रोडक्टिव part है। ovary के अलावा भी डिफरेंट हिस्सों से फ्रूट बन सकते हैं, लेकिन हम रियल फ्रूट की बात करें उनको सूडो फ्रूट्स कहते हैं। ज़्यादा डिटेल में फ्रूट के टॉपिक में नहीं हमने जाना, हमने आज देखना है कि फ्रूट पकता कैसे है, किन किन स्टेप्स में पकता है। तो डियर स्टूडेंट याद रखिएगा, इससे पहले आपको ये एक प्रोसेस छोटा सा समझना है और इस प्रोसेस को हम जानते हैं पोलिनेशन के नाम से। डियर स्टूडेंट, ये जो इधर मैंने सब कुछ लिखा हुआ है ये आपकी बुक का है, बुक को फॉलो किया हुआ था कि आपके नंबर ज़्यादा हैं, लेकिन टॉपिक मैंने डिटेल से समझाना है तो उसको थोड़ी देर के लिए इग्नोर करें, आए टॉपिक की तरफ। अब डियर स्टूडेंट, जैसा कि आप जानते हैं ये हमारे पास हमारा फीमेल रिप्रोडक्टिव part है और ये जो फीमेल रिप्रोडक्टिव part इसको बोलते हैं ovary. क्या बोलते हैं? ovary. और बाकी आप जानते हैं कि इसके इर्द गिर्द हमारे पास क्या मौजूद है, फ्लावर मौजूद है, और वो फ्लावर मैंने इधर आपके सामने बनाया हुआ है। ठीक है जी, बाकी उसके डिफरेंट पार्ट हैं, उसको हम जिक्र नहीं कर रहे।
थोड़ी देर के लिए मैं फ्लावर को भी इग्नोर कर रहा हूँ, ठीक है जी। अब डियर स्टूडेंट, आप जानते हैं कि ये यहाँ पर इसके तीन पार्ट्स हैं कार्पल के, स्टिग्मा, स्टाइल, ovary. इस ovary की development होती है, हमने part 1 में पढ़ा था, और development जब यहाँ पर होती है तो यहाँ पर हमारे पास एक स्टेज आती है, उसको हम बोलते हैं सेवन सेल स्टेज, ठीक है जी। और ये हमारे पास एग हैं, ये सिनर्जिड्स हैं, एंटीपोडल हैं और सेंटर में एंडोस्पर्म न्यूक्लियाई मौजूद है। ये हम डबल fertilization के अंदर डिटेल से पढ़ चुके हैं। मेरा आज मकसद आपको ये पढ़ाना नहीं है, तो मेरा मकसद आज आपको पढ़ाना क्या है जरा देखिएगा। यहाँ पर पोलन ग्रेन आता है, ठीक है जी, और आकर लैंडिंग करता है। जैसे ही ये भाईजान पोलन ग्रेन यहाँ पर लैंडिंग करते हैं ना, तो ये पोलन ग्रेन ना सिर्फ मेल गैमीट, ठीक है जी, मेल गैमीट को ट्रांसफर करने का जरिया है, बल्कि जो ये पोलन ट्यूब बनाते हैं, ठीक है, एक पोलन ट्यूब का तो ये काम है ना कि ये सेफली यहां पर क्या करती है, स्पर्म्स न्यूक्लियाई को ट्रांसफर करती है, मेल न्यूक्लियाई को ट्रांसफर करती है। वो मेल न्यूक्लियाई मैं ग्रीन कलर से शो कर रहा हूँ, ठीक है, ये यहाँ से चलना स्टार्ट हुए हैं, एक इधर फर्टिलाइज करेगा, एक इधर फर्टिलाइज करेगा, ठीक है जी, इसको डबल fertilization बोलते हैं। और ये जी यहाँ पर fertilization हो गई है, ठीक है। एक तो ये काम करता है ना, सेफली गैमीट को ट्रांसफर करता है, लेकिन दूसरा ये काम क्या करता है, ये जो हमारे पास है, this is the rich rich source of auxin. इसके अंदर वाह सारा बथेरा अन्य वाह ऑक्सिन होता है, किसके अंदर, इस पोलन ट्यूब के अंदर। अब जैसे ही इस पर आता है, ठीक है जी, जैसे इस पर आता है ऑक्सिन रिलीज करता है, ovary की दीवारें भी ऑक्सिन रिलीज करने लग जाती हैं। तो हर तरफ क्या होने जा रहा है, ऑक्सिन ऑक्सिन ऑक्सिन। ऑक्सिन क्यों जरूरी है अभी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन यहां पर जनाब development of ovary हुई, फ्रूट बनने का पहला स्टेप है। Ovary मेच्योर हुई, ovary ने क्या करना था, सीड बनाने और फ्रूट बनाना है, ठीक है जी। सीड अंदर बनेगा, ये इससे एम्ब्रियो बनेगा, ये जो एग भी fertilization हुई है जाइगोट, जाइगोट से एम्ब्रियो, और एम्ब्रियो थोड़ा सा ग्रो करेगा। फिर ये एक अलग से टॉपिक है कि एम्ब्रियो जब डॉर्मेंट हो जाता है, रुक जाता है, ठीक है जी, dormant embryo is called as seed. Clear जी। कुछ बुक्स में लिखा होता है fertilized ovule is called as seed. Basically सही डेफिनेशन ये है कि dormant embryo is called as seed. खैर, तो ये जो ovary development कर रही थी ये दो कामों के लिए कर रही थी, एक इसने फ्रूट बनाना था, एक इसने सीड बनाना था। यहाँ पर fertilization हुई, उससे सीड बनेगा। अब फूड जो यहाँ पर स्टोर होगा, फ्रूट जो बनेगा वो कैसे बनेगा, हम ये देखने जा रहे हैं। तो सबसे पहले तो डियर स्टूडेंट याद रखिएगा, अगर fertilization ना हो तो आमतौर पर ये जो फ्लावर आपको नजर आ रहा है ये झड़ जाता है, ये गिर जाता है। लेकिन अगर fertilization हो जाती है तो ये अभी मैंने एक फ्लावर का पार्ट बनाया था, ये बाहर, इन्हें बोलते हैं पेटल्स। क्या बोलते हैं? पेटल्स। ये पेटल्स गिर जाती हैं, ठीक है जी, ये पेटल्स गिर जाती हैं। ovary के अलावा ऑलमोस्ट सारे पार्ट इस फ्लावर के गिर जाते हैं, गिर जाते हैं। और ये this ovary, this ovary retain, ये यहीं पर रहती है, ठीक है जी। ये कब हो रहा है? जब fertilization हो गई है तो फ्लावर के सारे हिस्से गिर गए, पेटल्स गिर गई, ठीक है जी, स्टेमन गिर गए, बाकी से सारे गिर गए, ovary रिटेन रह गई है। क्यों रह गई है? This is due to auxin. तो भाई इसे बोलते हैं fruit set. फ्रूट बनने की तैयारी शुरू हो गई है। अगर ये fertilization ना होती तो आमतौर पर ये ovary भी गिर जानी थी। तो फ्रूट बनाने के लिए पहली शर्त है जिसने फ्रूट बनना है, जिस ovary ने, उसकी रिटेंशन की जाए। तो हम बोलते हैं what is fruit set? Retention किसकी? Of ovary on plant. Plant पर ये ovary क्या करे? रिटेन करे। अब देखिए स्टूडेंट देखें, पोलन ग्रेन पहला काम ट्रांसफर करते हैं गमीट को, दूसरा काम है ऑक्सीजन प्रोड्यूस करते हैं। और जब ये ऑक्सीजन प्रोड्यूस करते हैं ना, खुद नहीं खाली प्रोड्यूस करते, बल्कि ये साथ ही साथ स्टिमुलेट करते हैं, ठीक है, ovary को भी कि भाई तू भी ऑक्सीजन निकाल, क्योंकि ऑक्सीजन के फायदे बड़े हैं। पहला फायदा हमने पढ़ लिया कि ये ovary ना प्लांट के साथ रहेगी, गिरेगी नहीं। जब ये गिरेगी नहीं तो ही फ्रूट बनेगी, अगर गिर जाएगी तो भाई इसे बोलते हैं फ्रूट का लॉस। बड़ा कम फ्रूट बनेगा, बहुत ज़्यादा लॉस होगा, ठीक है जी। प्लांट का भी लॉस होगा, हमारा भी लॉस होगा, सबका ही लॉस होगा। यहाँ तक बातें क्लियर है कि नहीं? तो ये जी पहली चीज़ है। अब आगे देखिएगा डियर स्टूडेंट, जब, जब इसके अंदर ये, जब ये सीड बन जाएगा तो दो लेयर हम ड्रा कर लेते हैं जस्ट, के हम कहते हैं जी ये एंडोस्पर्म है और ये अंदर डोरमेंट एम्ब्रियो है, ठीक है, और इसको हमने नाम दे दिया सीड, ठीक है। अब fertilization के बाद ये सीड भी क्या करता है, ये सीड और ये ovary क्या करती है, ovary and seed produce auxin.
ये ऑक्सिन पैदा करते हैं, स्टिमुलेट fruit development. ना fruit development के कुछ स्टेप्स हैं वो आपको बताता हूँ, लेकिन अभी बुक की बात सुने। Fruit setting के बाद अगला स्टेप क्या है? फ्रूट की development. ना fruit development में खाली ऑक्सिन नहीं होता, बाकी हार्मोन भी होते हैं। इसलिए आपकी बुक कहती है सीड प्रोड्यूस मैनी हार्मोन्स। वो मैनी हार्मोन्स कौन से हैं? Cytokinin, gibberellin, auxin, mainly ethylene, ठीक है जी, जिसे हम इथीन भी बोलते हैं, ये फ्रूट के पकते वक्त निकलती है। तो अभी तक बातें समझ आ रही कि नहीं आ रही? Fruit setting ऑक्सिन की वजह से रिटेंशन हो गई, ovary गिरी नहीं, ovary यहां पड़ी रही। नेक्स्ट स्टेप क्या हुआ? Fertilization हुई, सीड बना, सीड ने भी हार्मोन निकाले, ovary ने भी हार्मोन निकाले। वो हार्मोन कौन से थे? ये वाले थे। और ये हार्मोन क्या करेंगे? फ्रूट की development करेंगे, जो कि आपकी बुक नहीं बताती कि development कैसे करेंगे। मैं आपको बताऊंगा development के कितने phases हैं, कितने स्टेप्स हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आए तो देखते हैं, आए तो देखते हैं कि ये कितने स्टेप्स में और क्या development होने वाली है। ज़रा गौर से देखना आप, ठीक है जी। ये जो development हमारे पास होने वाली है, this development is going to takes place in the five steps. Five steps. कितने स्टेप पे होने वाली है? Five step. Step number one, fruit set. Fruit set जो कि हमने कर लिया। Fruit set क्या है? Retention of the ovary, retain करना भाई, वहां लगे रहे, प्लांट के साथ लगेगी तो फ्रूट बनेगी ना, हमें थोड़ी बन जाएगी। स्टेप नंबर टू क्या है? स्टेप नंबर टू है Cell division. कहां बताता हूं, टेंशन नहीं लेनी, सारा ovary में हो रहा अभी। Step number three, cell enlargement. Cell enlargement. कोशिश कीजिएगा कि अपने जो मोबाइल है उसकी स्क्रीन को टिल्ट करके ज़रा देख लीजिएगा ताकि स्क्रीन आपको बड़ी नज़र आए। नंबर फोर हमारे पास आता है राइपनिंग। हमारे पास क्या आता है? राइपनिंग, ठीक है जी। और एट द एंड हमारे पास आता है, खराब हो जाता है फ्रूट, सेनिसेंस या DK. Never trust my spellings, okay. अब ये स्टेप्स हमने देखने हैं जो फ्रूट की development में हो रहे हैं यहां तक। ये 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 फ्रूट की development है, इसके बाद राइपनिंग और ये फिर ख़त्म। यानी हमने ओवरऑल फ्रूट के बनने तक और ख़त्म होने तक सारा प्रोसेस देखना है, जिसमें अच्छा Cell division और इनलार्जमेंट हमारे पास इसकी development में आ जाते हैं। तो देखते हैं डियर स्टूडेंट्स, तो ये पहला स्टेप्स, ये पहला स्टेप, ये स्टेप नंबर वन, यहां से लेकर यहां तक यहां से लेकर यहां तक, इसको हम क्या बोलते हैं? यह है step number one, fruit set. This is step number one. ये क्या है? Fruit set. और ये किस भाईजान की वजह से हो रहा है? भाईजान ऑक्सिन की वजह से। किस वजह से हो रहा है? ऑक्सिन की वजह से। हमारा स्टेप नंबर वन है, ठीक है जी, स्टेप नंबर वन ये किसकी वजह से है? ऑक्सिन की वजह से। ये स्टेप वन खत्म हो गया हमारा। अब स्टेप नंबर टू है। स्टेप नंबर टू में क्या होगा? Cell division. ये सारे के सारे पार्ट्स गिर जाएंगे, पेटल्स गिर जाएंगी, ठीक है, आमतौर पर सेपल्स भी गिर जाएंगे, ठीक है, और गिर कर ovary रहेगी और ovary के अंदर धड़ाधड़ धड़ाधड़ डिवीजन होगी, ज्यादा सारे सेल बनेंगे, ज्यादा सारे सेल बनेंगे। A large number of cell, compact mass of cell is formed. तो ये क्या हो गया? ये हमारा स्टेप नंबर टू, हमारा क्या हो गया? स्टेप नंबर टू। अब डियर स्टूडेंट, ये जो स्टेप नंबर टू है किस हार्मोन की वजह से हो रहा है? This is due to cytokinin. Step number one, step number two, step number three, सब के अंदर ये तीनों एंजाइम मौजूद होते हैं, साइटोकाइनिन, जिबरेलिन, ऑक्सिन। लेकिन कौन किस वक्त ज्यादा एक्टिव है मैं आपको वो बता रहा हूं। स्टेप नंबर वन में हमारे पास ऑक्सिन ज्यादा एक्टिव था fruit setting के अंदर, बाकी दो भी थे, ज्यादा एक्टिव ऑक्सिन था। स्टेप नंबर टू क्या हुआ? Cell division हुई भाई, वो जो ovary रिटेन कर गई उसमें cell division स्टार्ट होगी, और जो सेल डिवाइड करते रहे ज्यादा ज्यादा, और ये एक मैं, ये जो ovary है ये कंपैक्ट मैस ऑफ सेल बन गया, जिसके पास एक छोटा सा, इसकी छोटी अपनी वैक्यूल होती है, ज्यादा बड़ी वैक्यूल्स नहीं होती। ये जो सेल बने अभी, अभी ये इनका फाइनल साइज नहीं आया, सेल बन गए, cell division हुई, सेल बन गए, उसमें साइटोकाइनिन का रोल होता है। नेक्स्ट आता है हमारे पास वो जो सेल बन गए थे उन सेल्स की इनलार्जमेंट होती है। Cell division और cell enlargement में क्या फर्क है? फर्ज करो ये एक दो तीन, ये तीन सेल है, ये cell division से बने हैं, लेकिन cell enlargement में होता है एक दो तीन, सेल इनलार्ज बड़े हो जाते हैं। तो ये डिवीजन और इनलार्जमेंट का फर्क आपको समझ आ जाएगा। और cell enlargement के अंदर ऑक्सिन का बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है जी। अब डियर स्टूडेंट, हमारे पास cell number, fruit set, cell division यहां पर हुई, cell enlargement तो ovary बड़ी हो गई, और ovary ने अपना मैक्सिमम साइज क्या कर लिया, अटेन कर लिया। ये हमारा स्टेप नंबर टू है, ठीक है, और ये हमारा स्टेप नंबर थ्री है, और ये हमारा पूरा स्टेप नंबर आगे फोर है। मैं इसको लेबल भी कर देता हूं, इसका हमने नाम रखा है fruit set, fruit, fruit set, ठीक है जी। इसका नाम क्या है हमारे पास? Cell division, cell division. इस तीसरे का नाम क्या है हमारे पास? Cell enlargement, cell enlarge हो रहे हैं। और ये चौथे का नाम हमारे पास क्या है? राइपनिंग। इसको क्या बोलते हैं डियर स्टूडेंट? राइपनिंग बोलते हैं। अब डियर स्टूडेंट बात देखिएगा ज़रा ध्यान से, हमने यहाँ पर देखना है कि कौन कौन से हार्मोन यहाँ पर कितने कितने क्या हैं, इन्वॉल्व हैं। तो let me first of all clear this. अब देखें मेरा स्टूडेंट, ज़रा बात ध्यान से सुननी है। तो राइपनिंग के बारे में बस आपको बताना रह गया, मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले, सबसे पहले हम देखेंगे कौन सा हार्मोन हमारे पास है। तो हार्मोन नंबर वन हमारे पास था जी, हमारे पास था साइटोकाइनिन। तो साइटोकाइनिन हमारे पास जो है, या ऑक्सिन सबसे पहले ले लेते हैं। ऑक्सिन पहले हमारे पास setting division enlargement, setting division enlargement तीनों में ज़्यादा होता है। सेटिंग डिवीजन इनलार्जमेंट तीनों में ज़्यादा होता है, फिर इसकी तादाद कम हो जाती है ऑक्सिन की, ठीक है। कहाँ पर कम होती है? सेल इनलार्ज कर लेने के बाद, जब एक मैक्सिमम साइज आ जाता है। उसके बाद राइपनिंग में फिर इसकी तादाद बढ़ती है। ये कौन है? दिस इज ऑक्सिन, ये है हमारे पास ऑक्सिन, ठीक है जी। उसके बाद हमारे पास आता है जिब्रेलिन। जिब्रेलिन जो है जी, ये, ये दोनों हार्मोनों की मदद करता है। ये दोनों हार्मोनों की क्या करता है? मदद करता है। Cell division में भी मदद करता है साइटोकाइनिन की, सेल इनलार्जमेंट में मदद करता है ये ऑक्सिन की। उसके बाद हमारे पास आता है साइटोकाइनिन। तो साइटोकाइनिन जो है ना जी, साइटोकाइनिन जो सा हमारे पास, साइटोकाइनिन शुरू शुरू में ज़्यादा होता है, आस्ता आस्ता सेल इनलार्जमेंट तक ये क्या हो जाता है, कम हो जाता है, ठीक है जी। ये है साइटोकाइनिन, ये है हमारे पास जिब्रेलिक एसिड, वो है ऑक्सिन। और एक हार्मोन पैदा ही राइपनिंग के वक्त होता है, वो कौन सा हार्मोन है देख लेते हैं उसको। उसको हम शो कर रहे हैं जी, ग्रीन से शो कर रहे हैं क्योंकि वो इसके साथ ही होता है, ऑक्सिन के साथ मिलकर काम करता है। और इसका क्या नाम है? इसका नाम है इथाइलिन। मुश्किल नहीं है ये, C H two double bond C H two, इसको बोलते हैं इथीन या इथाइलिन। तो ये अब राइपनिंग में क्या होता है डियर स्टूडेंट, राइपनिंग में फ्रूट जो सा है, अभी ये सेल एनलार्जमेंट के बाद अगला स्टेप आता है, फ्रूट की राइपनिंग होना शुरू हुई है। ये देखो ये टमाटर है, ग्रीन से लाल हो रहा है, ठीक है, इसको बोलते हैं ब्रेकिंग पॉइंट, जब ये लाल होना पकना स्टार्ट हो जाए और ये फुल पक चुका है। अब इस पकने के दौरान क्या-क्या खिचड़ी पक रही होती है ये भी हम देख लेते हैं। इस पकने के दौरान डियर स्टूडेंट जो हमारा फ्रूट है कलर और फेवर, फ्लेवर ऐड करता है। कलर के लिए कैरोटीनाइड्स ले लें आप, फ्लेवर के लिए शुगर और एसिड ऐड करता है। और वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, इसको नरम किया जाता है। इसको नरम कैसे किया जाता है? इसके लिए एंजाइम यूज किया जाता है, पोली हमारे पास होता है पोली ग्लैक्टुरोनेस, पोली गलैक ट्यूरो या ट्यूरानेस, सॉरी ट्यूरानेस। अब ये एंजाइम क्या करता है, इसको नरम करता है। नरम कैसे करता है, देखें ये प्लांट का सेल है और प्लांट के सेल में सेल वॉल मौजूद होती है, ठीक है जी, और ये प्लांट का दूसरा सेल है। याद रखिएगा प्लांट के एक सेल और दूसरे सेल के दरमियान में सीमेंटिंग मटेरियल होते हैं, उसे हम बोलते हैं पेक्टिन। ये क्या करता है, इस पेक्टिन को तोड़ देता है ये एंजाइम, ठीक है। ये जब तोड़ देता है तो सेल लूज हो जाते हैं और इस तरह ये क्या होते हैं, नरम पड़ जाता है, ठीक है डियर स्टूडेंट। इससे अट्रैक्शन बढ़ती है, इसकी तरफ ऑर्गेनिज्म आते हैं, इसे खाते हैं। तो डियर स्टूडेंट राइपनिंग के बाद अल्टीमेटली क्या होगा, इसने डिके करना और ख़त्म हो जाना। ये पांच स्टेप पूरे हो गए। पहला स्टेप fruit set, दूसरा स्टेप Cell division, तीसरा स्टेप एनलार्जमेंट, चौथा राइपनिंग, पांचवा सेनिसेंस या डिके। अब डियर स्टूडेंट याद रखिएगा, क्योंकि ये जो टमाटर है इसको क्लाइमेक्ट्रिक फ्रूट बोलते हैं। ये क्लाइमेक्ट्रिक fruits क्या होते हैं? क्लाइमेक्ट्रिक फ्रूट, जरा बात गौर से सुनिएगा। जब इनमें Ethylene production होती है, ये जो इथीन हार्मोन बना है, तो इनमें बर्स्ट ऑफ रेस्पिरेटरी एक्टिविटी होती है, बहुत ज्यादा रेस्पिरेशन होती है। तो सिंपली हम क्या बोलते हैं, ripening accompanied by burst of, बहुत ज्यादा रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन क्या होता है? रेस्पिरेशन में सिंपली ये होता है कि जो उसके अंदर फूड, हमारे पास फ्रूट में जो फूड है उसके साथ ऑक्सीजन मिलेगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा, वाटर बनेगा, एनर्जी रिलीज होगी। इस तरह अल्टीमेटली क्या होता है, रेस्पिरेशन तेज हो जाती है। जितना इथीन ज्यादा होता है उतनी रेस्पिरेशन तेज हो जाती है। तो हम बोलते हैं बहुत ज्यादा रेस्पिरेशन होती है, बर्स्ट ऑफ रेस्पिरेटरी एक्टिविटी, ठीक है जी। राइपनिंग अकम्पेन्ड बाय, यानी राइपनिंग हो रही है, ठीक है, along with very rapid respiration, and this is due to the ethene production. These kind of fruits that are ripened by the burst of respiratory activity along with the ethene production are called as climacteric fruits. And, uh, जो fruits, जो fruits climacteric fruits होते हैं, इन्हें आप कच्चा उतार के बाद में इथीन का स्प्रे अगर इन पर करें तो आप इनको पका सकते हैं। इनमें हमारे पास क्या आते हैं, बनाना आते हैं, हमारे पास ख़ास तौर पर Tomato आते हैं, ठीक है जी। लेकिन एक fruits जो आपकी बुक में डिस्कस नहीं है उन्हें ए क्लाइमेक्ट्रिक बोलते हैं। वो ए क्लाइमेक्ट्रिक fruits ऐसे fruits होते हैं dear student, dear student, aclimacteric fruits ऐसे fruits होते हैं जिनमें बर्स्ट ऑफ रेस्पिरेटरी एक्टिविटी नहीं होती और जिन्हें एक बार कच्चा उतार लो तो बाद में पका नहीं सकते आप। ग्रेप्स कच्चे उतार लो, माल्टे कच्चे उतार लो, वो खट्टे के खट्टे ही रहेंगे, ठीक है डियर स्टूडेंट। तो ये था हमारे पास फ्रूट के बारे में काफ़ी कुछ हमने पढ़ा, होपफुली आपको समझ आया होगा। इंशाअल्लाह ताला फिर मिलेंगे एक नए लेक्चर के साथ। लेकिन एक बात मेरे जहन में अभी भी आई पेरिकार्प के बारे में कि जब ये ये हार्मोन क्या करते हैं? फ्रूट की डेवलपमेंट करते हैं और फूड को स्टोर करते हैं कहाँ पर? एक सीड में, दूसरा पेरिकार्प में। तो याद रखिएगा ये जो ovary होती है, ovary, ठीक है, इसकी ये जो बाहर वाली दीवार होती है इसको पेरिकार्प बोलते हैं। तो यहाँ पर भी फूड क्या होता है? स्टोर होता है। तो hopefully that was amazing lecture. अपना ख्याल रखिएगा, फिर मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर के साथ। अल्लाह हाफिज़।